हेलो बेटे, कैसे हो? Hopefully you all are doing well. तो मैं आपकी रेनू मैम और आज मैं आपको करवाने जा रही हूँ इंग्लिश में एक essay essay on morning walk. समझ लो हिंदी में भी साथ में ही करवाऊँगी क्योंकि बिना हिंदी में समझाए तो मैं आपको पढ़ाती नहीं हूँ, इसलिए समझ लो हिंदी में भी हो गया। तो पढ़ते हैं। It is an old saying that early to bed and early to rise makes you healthy, wealthy and wise. तो ये एक पुरानी कहावत है बेटे कि रात को जल्दी सोना और सुबह जल्दी उठना जो है ना, वो आपको तंदुरुस्त, धनवान और बुद्धिमान बनाता है। So morning walk is the best walk. जो मॉर्निंग वॉक है वो सबसे अच्छी वॉक है एंड एक्सरसाइज फॉर हेल्थ, और सेहत के लिए अच्छी एक्सरसाइज भी है। It keeps us mentally and physically fit. ये आपको मानसिक तौर पर और शारीरिक तौर पर फिट रखती है, सेहतमंद रखती है। Morning time is the best time to recollect our energy and then utilize it properly. सुबह का समय जो बेस्ट समय होता है अपनी एनर्जी को इकट्ठा करने का और फिर सारा दिन उसे प्रॉपर से यूज़ करने का बेटे। हाँ जी बेटे, तो आगे बढ़ते हैं हम। One who gets up early can see the rising sun, can feel the freshness of the air, can listen to the music of nature and can enjoy the chirping of birds. इसका मतलब है कि जो सुबह उठता है वो उगते हुए सूर्य को देख सकता है, वो हवा की जो फ्रेशनेस है, ताजगी है, उसे महसूस कर सकता है और कुदरत का जो संगीत है उसे सुन सकता है और पक्षियों की चहचहाट का आनंद भी वही मान सकता है। At this time one can enjoy the pollution free atmosphere. इस समय जो वातावरण होता है ना, वो बिल्कुल पोल्यूशन फ्री होता है, किसी तरह की कोई गाड़ियाँ नहीं चल रही होती, कोई शोर शराबा भी नहीं होता। तो इस समय के जो समय होता है ना, इस वक्त वो पोल्यूशन फ्री होता है बेटे। हाँ जी बेटे, तो देखा ना आपने कि मॉर्निंग वॉक वॉक जो है कितने फ़ायदे हैं उसके। तो आगे बढ़ते हैं। There are so many benefits of morning walk. जो सुबह की सैर है उसके बहुत फ़ायदे हैं। It lowers down the blood pressure, blood pressure को कम करती है morning walk. Improves our mood throughout the day. जो हमारा स्वभाव होता है ना, हमारा नेचर होता है, वो सारा दिन अच्छा रहता है, बहुत अच्छा रहता है। एंड मेक्स अस एनर्जेटिक, और ये हमको ऊर्जावान बनाती है। It reduces our fatigue and strengthens our body. ये हमारी थकावट को कम करती है और हमारे शरीर को ताकतवर बनाती है। रिड्यूसेस होता है कम करना, फटीग होता है थकावट और स्ट्रेंथन होता है ताकतवर बनाना। तो देखा आपने कि मॉर्निंग वॉक के बहुत फ़ायदे हैं बेटे, तो आप सब भी मॉर्निंग वॉक ज़रूर किया करो।
हाँ जी बेटे, तो we all know that health is wealth. तो हम सब जानते हैं ना कि सेहत ही धन है, सबने सुन रखा है ना ये। If health is gone everything is gone. अगर सेहत चली गई तो सब कुछ चला गया। सो एवरी मॉर्निंग, हर सुबह हमें क्या करना चाहिए? So every morning we should get up early and go for a walk. तो हमें सुबह जल्दी उठना चाहिए, रोज़ जल्दी उठना चाहिए और मॉर्निंग वॉक के लिए जाना चाहिए, सुबह की सैर के लिए जाना चाहिए। हाँ जी बेटे, तो आगे पढ़ते हैं। I always get up at five A M. तो मैं हर रोज़ सुबह कब उठता हूँ? पाँच बजे। यहाँ उठती हूँ पाँच बजे। Drink two glasses of water और पानी के दो गिलास पीती हूँ। And put on my jogging dress, तो अपनी जॉगिंग वाली ड्रेस पहनती हूँ। Then I go out on my walk, तो फिर मैं वॉक के लिए चली जाती हूँ। I see the golden rays of the rising sun in the calm, जो शांत वातावरण होता है उस समय तो मुझे जो सूर्य की सुनहरी उगती हुई सूर्य की किरणें दिखाई देती हैं। फ्रेश एयर, साफ हवा होती है, चर्पिंग ऑफ बर्ड्स, पक्षियों की चहचहाट होती है, एंड ग्रीन क्रॉप्स वेव, जो हरी फसलें लहलहा रही होती हैं। There is more oxygen at this time of the day. जो ऑक्सीजन होती है ना बेटे, वो भी इस वक्त बहुत ज़्यादा होती है। तो इस समय अगर हम इनहेल करेंगे यानी सांस अंदर भरेंगे तो सारा दिन ताजगी मिलेगी, हमारे ब्रेन को जो है ना ऑक्सीजन मिलती है इस वक्त बहुत ज़्यादा। उम्मीद है कि आप सभी भी मॉर्निंग वॉक को अपनी लाइफ का एक हिस्सा बनाओगे। तो आगे बढ़ते हैं। So we should, we all should make morning walk a routine. तो हमें सबको मॉर्निंग वॉक को एक रूटीन बनाना चाहिए। It is the cheapest and best way to keep our selves fit. तो ये सबसे सस्ता और सबसे अच्छा तरीका है अपने आप को फिट सेहतमंद रखने का। All young and old should follow this routine to remain fit and improve immunity. चाहे कोई जवान हो, बच्चे हों या बूढ़े हों, तो सभी को जो है ना मॉर्निंग वॉक जो है उसे अपनाना चाहिए ताकि हम फिट रहें और हमारी जो इम्यूनिटी है वो भी स्ट्रांग हो बेटे। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Bye bye, take care.